नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अड्डा 247 में। दोस्तों, अमेरिका जो है काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट करने जा रहा है, क्योंकि आप जो थंबनेल में लाइन पढ़ रहे हो बिल्कुल सही है। अमेरिका जल्द ही इस साल के अंत तक अपने सारे जो chemical weapons हैं, रासायनिक जो हथियार हैं, इनको नष्ट करने जा रहा है। और सही सही मायने में जो दबाव है अमेरिका के ऊपर वो रशिया और चाइना का है। लेकिन क्या चीन भी ऐसा करने वाला है? क्योंकि चीन के पास भी chemical weapons हैं जो उसने जापान से लिए थे। ये हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग है और हमें रिसेंटली इस न्यूज़ को, इस न्यूज़ के ज़रिए इस बात का पता चला है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं US president Joe Biden was to destroy chemical weapon by 2023, मतलब 2023 तक ये खबर जो है वास्तव में सच्चाई बन सकती है। तो आइए डिस्कस करते हैं, इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिल जाएगा। इसे प्रेजेंट करता हूँ मैं आपके सामने। आ, मेरा नाम है सौरभ स्वामी और सबसे बड़ी बात, अमेरिका ऐसा क्यों करने जा रहा है वो जानना भी ज़रूरी है। वैसे देखिए दोस्तों, अमेरिका अपने आप में काफ़ी डेवलप कंट्री है, सबसे ताकतवर देश माना जाता है अमेरिका। और वैसे दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ये ऐलान करते हैं कि वह इस साल अपने सभी रासायनिक हथियारों को नष्ट कर देंगे। और बाइडेन की ये जो घोषणा है ये रशिया और चाइना के उस जॉइंट स्टेटमेंट के बाद आई है जिसमें दोनों देशों ने अमेरिका के ऊपर chemical वेपन रखने को लेकर निशाना जो है वो साधा था। एक टारगेट किया था यूएसए को रशिया और चाइना ने जॉइंट स्टेटमेंट के साथ में कि अमेरिका के पास में बहुत से chemical weapons है जिनका वो कभी भी यूज़ कर सकता है और बहुत से chemical weapon यूएसए डेवलप कर रहा है। आप यहाँ पर इस न्यूज़ में देख सकते हैं, Russia China convince that nuclear war must never be unleashed. ये जॉइंट स्टेटमेंट दोनों देशों ने मिलकर दिया है। और उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं ये व्हाइट हाउस की ऑफिशियल वेबसाइट से statement from president Joe Biden ahead of the fifth review of conference for the chemical weapon convention, जो सी डब्ल्यू सी है उसकी बैठक से पहले जो बाइडेन का ये जो स्टेटमेंट है जिसमें इस बात की पुष्टि की गई है कि अमेरिका साल के अंत तक अपने chemical वेपन को नष्ट कर देगा। ये यहाँ पर आप नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं। अच्छा, chemical वेपन होते क्या हैं? देखिए दोस्तों, organisation for the prohibition of chemical weapons O P W C से हम बोलते हैं, उसके अनुसार अगर हम बात करें तो रासायनिक हथियार ऐसे हथियार हैं जिनमें जहरीली रसायनों का इस्तेमाल जानबूझकर लोगों को मारने या नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाता है। देखिए, जितने भी मिलिट्री इक्विपमेंट हैं, सैन्य उपकरण हैं जो खतरनाक रसायनों को हथियार बना सकते हैं, उन्हें रासायनिक हथियार या रासायनिक हथियार भी माना जा सकता है।
रासायनिक हथियार इतने घातक होते हैं कि वे पल भर में हज़ारों लोगों की नींद उड़ा सकते हैं, जान ले सकते हैं और तरह तरह की बीमारियों के प्रभाव में उन्हें मरने पर मजबूर भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के बहुत से लोगों को मारने के लिए chemical वेपन का यूज़ किया जाता है। पहले हम सुनते थे किसी ज़माने में जैसे हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर जो एटम बम गिरा था, एक झटके में शहर के शहर तबाह हो जाते थे। लेकिन ये जो weapons होते हैं ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं और इनका यूज़ दो देशों की वार के बीच में भी किया जा सकता है। इस तरह के मतलब इन्फ्लुएंस भी बन जाते हैं कई बार। तो इस, इसी वजह से ऐसा सुनने में आया है हमारे। और वाइट हाउस ने भी कहा है, अमेरिका ने ये स्टेटमेंट दिया है कि अमेरिका और सीडब्ल्यूसी के जो सदस्य हैं अगले सप्ताह तक एक सम्मेलन में एकत्रित होने वाले हैं। इसमें दुनिया को रासायनिक हथियारों से मुक्त करने पर चर्चा होगी और हम उदाहरण के साथ में दुनिया का नेतृत्व करेंगे। और यूएसए ऐसे ये जो खतरनाक हथियार है इनके संचय का, इनके कलेक्शन का हमेशा से विरोध करेगा, आगे भी करता आया है और अब और अच्छे तरीके से विरोध इसका करने वाला है अमेरिका। ऐसा अमेरिका ने इस स्टेटमेंट में कहा है। हमें अन्य देशों को भी सीडब्ल्यूसी के साथ काम करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। अच्छा, सीडब्ल्यूसी थोड़ा सा मैं आपको पहले समझा दूं, सीडब्ल्यूसी दरअसल है क्या। तो देखिए दोस्तों, सीडब्ल्यूसी जो है chemical हथियारों पर नियंत्रण का एक समझौता है। 1993 में इस पर साइन होने शुरू हुए और 1997 में ये लागू हुआ। ये युद्ध जो है, ये युद्ध में chemical हथियारों के इस्तेमाल पर बैन लगाता है। मतलब किसी भी दो देशों के, जैसे मान के चलिए अभी रशिया और यूक्रेन के बीच में वार चल रहा है, तो कुल मिला के यूक्रेन रश, रशिया के ऊपर chemical वेपन ना फेंक दे या फिर रशिया यूक्रेन के ऊपर chemical अटैक ना कर दे, इसलिए सीडब्ल्यूसी काम करता है। इसमें एक सौ तिरानवे देश जुड़े हुए हैं। इवन भारत, रशिया, अमेरिका समेत एक सौ पैंसठ देश जो है इसके ट्रीटी पर साइन कर चुके हैं। और chemical हथियारों के डेवलपमेंट, प्रोटेक्शन, स्टोरेज, ट्रांसफ़र पर ये रोक लगाता है। और सीडब्ल्यूसी को मैनेज करने के लिए 1997 में ओपीडब्ल्यूसी बना और इसमें अन्य, मतलब देखा जाए तो इसमें सदस्य देशों के सरकारों का एक संगठन है ये, कि मतलब जैसे मान के चले ना 193 कंट्रीज जुड़े हुए हैं तो उनकी जो गवर्नमेंट है वो आपस से जुड़ी रहती है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा हैग के अंदर। और साथ ही दोस्तों एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इजिप्ट, इसराइल, नॉर्थ कोरिया और साउथ सूडान, ये चार देश ऐसे हैं जो सीडब्ल्यूसी से नहीं जुड़े हैं। तो ये दोस्तों एक जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ने से पहले तो वाइट हाउस ने इस स्टेटमेंट के बारे में अभी रिसेंटली ये जो बातें हैं वो दुनिया के सामने रखी है, जो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, रशिया और चाइना ने क्या आरोप लगाए थे? तो रशिया चाइना ने जो आरोप लगाए थे वो ये थे कि जो यूएस फ्रैक्शन कंट्रीज़ हैं, एंटी यूएस फ्रैक्शन कंट्रीज़, इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट इशू किया।
और ये कहा कि पिछले ही महीने, पिछले महीने ये जॉइंट स्टेटमेंट जारी हुआ है, जिसमें अमेरिका के ऊपर खतरनाक हथियार जमा करने का आरोप दोनों देशों ने लगाया है। इनके बयान में कहा गया था कि अमेरिका जो है रासायनिक हथियारों की जो संधि है सी डब्ल्यू सी, इसका इकलौता सदस्य है जिसने अपने रासायनिक हथियारों को ख़त्म नहीं किया है। और रशिया की बात करूं मैं तो रशिया 2018 से ऐसा कहते आया है कि हमने जो chemical weapons हैं वो नष्ट कर दिए हैं। मतलब इससे पहले रूस ने जब फरवरी 2022 में यूक्रेन के खिलाफ विशेष सैन्य अभियान शुरू करने की घोषणा की थी तो उसने अमेरिका और यूक्रेन पर रासायनिक हथियार डेवलप करने का आरोप लगाया था। ऐसा कहा जाता है कि ये भी एक रीज़न था रशिया इन्वेजन किया यूक्रेन के ऊपर। रूसी एजेंसियों ने कहा था कि अमेरिका यूक्रेन में जैविक हथियार तैयार कर रहा है और अमेरिका तब यूक्रेन में बायोलॉजिकल लैब के लिए राजी हो गया था। हालांकि यूएसए ने इन सभी बातों को डिनाई किया है कि हम ऐसा ही कुछ नहीं कर रहे हैं, मतलब हम यूक्रेन के अंदर कोई भी जैविक हथियार जो है वो नहीं बना रहे हैं। आप यहाँ पर सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार देख सकते हैं कि कितने न्यूक्लियर या chemical वेपन यूएसए के पास में है। 5800 weapons हैं, वार हेड यूनाइटेड स्टेट के पास में है, न्यूक्लियर की बात कर रहा हूँ मैं। चाइना के पास 320 है, रशिया के पास 6375 है। ये मैं न्यूक्लियर वेपन की बात कर रहा हूँ, लेकिन chemical वेपन जो है वो थोड़े अलग टाइप के होते हैं, जो बैक्टीरिया से बनते हैं, दरअसल जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, जो केमिकल्स से बनते हैं। तो दोनों में डिफरेंस तो है, लेकिन बहुत ये जो देश हैं तीनों जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं इस वीडियो में, तीनों ही अपने आप में न्यूक्लियर या chemical weapons रखते हैं। हालांकि रशिया ने ये कहा था कि 2017 में ही रशिया ने अपने सारे chemical weapons जो हैं वो डिस्ट्रॉय कर दिए थे, ऐसा कहना है रशिया का। हालांकि यूक्रेन युद्ध की शुरुआत के बाद अमेरिका और ब्रिटेन को डर यही था कि रूस जो है यूक्रेन के खिलाफ chemical weapons का इस्तेमाल कर सकता है। वहीं रूस ने इससे पहले अमेरिका पर यूक्रेन में रासायनिक और जैविक हथियार बनाने का आरोप लगाया था। और जब वैसे भी ये जब वार शुरू हुई थी तब पूरी दुनिया को डर था कि न्यूक्लियर अटैक कहीं रशिया यूक्रेन के ऊपर ना कर दे, इसलिए अमेरिका ने वार्न किया था रशिया को कि any use of chemical weapons would have to consequences, मतलब आप परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहिएगा। और अगर मैं चाइना की बात करूँ तो चाइना हमेशा से बोलता है कि उसके पास में कोई वेपन नहीं है chemical वेपन, लेकिन चीन का कहना है, मतलब चीन दुनिया को यही कहता है, लेकिन वर्ल्ड वार सेकेंड के बाद के बीच में जापान ने चीन पर chemical वेपन का एक बड़ा भंडार छोड़ दिया था, जिन्हें अब नष्ट करने के लिए कहा जा रहा है। तो जब जापान ने chemical वेपन छोड़े तो वो वहीं चाइना में रह गए और चाइना के अंदर ही वो आज भी मौजूद है। तो ऐसा कहा जाता है कि चाइना भी उन weapons को नष्ट कर दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
तो आई होप दोस्तों आपको ज़रूर कुछ समझ में आया होगा कि अमेरिका ने ऐसा क्यों किया है और क्या चल रहा है इस टॉपिक से जुड़ा हुआ। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, अगर आपने अड्डा 247 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें, काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल हैं। आप डबल वैलिडिटी के अंदर यूपीएससी का MAHAPACK ले सकते हैं, वो भी सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। बहुत कम पैसों में आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं एक साल के लिए लाइव क्लासेस के साथ में। सिंपली आपको Y five seven two use करना है कूपन कोड में और काफ़ी अच्छे से आप एक्सेस ले पाएंगे यूपीएससी की तैयारी का। किसी भी कोर्स को एनरोल करने के लिए वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाना बिल्कुल भी ना भूले। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद।